हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। आज हम लोग एट क्लास का मैथ सॉल्व करेंगे जो Jcert Ranchi Jharkhand text book पर बेस्ड है। आज हम देखेंगे प्रश्नावली नौ दशमलव दो और चैप्टर नौ का जितना भी प्रश्नावली है और जितना भी प्रश्नावली में क्वेश्चन है सब मेरे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर बाकी का सोल्यूशन देख सकते हैं। तो देखते हैं अठारह नंबर से क्वेश्चन है, यदि कोई बैटरी चार प्रतिशत हानि के जगह चार प्रतिशत लाभ पर बेची जाती है तो छह रुपये अधिक प्राप्त होता है, बैटरी का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए एक बैटरी है जिसको बेचना तो था हानि में चार प्रतिशत का, लेकिन कस्टमर ऐसा आ जाता है कि उसको चार प्रतिशत लाभ में बेचना पड़ता है, मतलब कस्टमर उसको खरीद लेता है, कस्टमर को दिक्कत नहीं होता है, तो दुकानदार को छह रुपया का फायदा होता है, ठीक ना, छह रुपया उसको अधिक प्राप्त होता है। तो हम लोग को क्रय मूल्य निकालना निकालना है कि बैटरी को दुकानदार कितना में खरीदा था। तो देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर मान लेते हैं कि बैटरी का क्रय मूल्य एक्स है, माना बैटरी का क्रय मूल्य बराबर एक्स। उसके बाद हानि कितना है, हानि, हानि प्रतिशत बराबर, शुरू में चार प्रतिशत का हानि होना चाहिए था, ठीक ना, इसलिए हम लोग अभी लिखेंगे चार, ठीक ना, चार प्रतिशत हानि है, चार प्रतिशत। अब देखिए यहाँ पर एक फॉर्मूला है, अभी फिर अलग फॉर्मूला मिलेगा हम लोग को, विक्रय मूल्य। जितना ही फॉर्मूला सब मैं लिखवा रहा हूँ, ठीक ना, आपको याद कर लेना है। एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला में होता है क्रय मूल्य गुना एक सौ। अब यहाँ पर देखिए हानि है, ठीक ना, तो हम लोग हानि लिखने के लिए माइनस करते हैं, एक सौ माइनस हानि प्रतिशत बट्टे यहाँ पर हो जाएगा एक सौ। ये एक फॉर्मूला है, आपको याद कर लेना है यहाँ तक। अब देखिए विक्रय मूल्य निकालेंगे हम लोग अभी, यहाँ पर क्रय मूल्य क्या है, एक्स है, गुना यहाँ पर एक सौ, फिर माइनस हानि कितना है चार प्रतिशत, ठीक ना, बटे यहाँ पर हम लिख देंगे एक सौ। इसको सोल्व करेंगे अभी हम लोग, सोल्व करेंगे कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखिए एक सौ में चार घटाएंगे तो चौरानवे बचेगा, चौरानवे में एक्स को गुना कर देंगे तो चौरानवे एक्स हो जाएगा। उसके बाद नीचे एक सौ। तो इस प्रकार विक्रय मूल्य हो गया है चौरानबे एक्स बटे एक सौ। अब हम लोग ये तो हानि होता तब का विक्रय मूल्य है, अब हम लोग लाभ हुआ है, ठीक ना, तो लाभ का विक्रय मूल्य निकालेंगे। लाभ होने पर विक्रय मूल्य हम लोग फिर से लिखते हैं, अब अभी लाभ हुआ है चार प्रतिशत का, लाभ प्रतिशत बराबर चार प्रतिशत। अभी फिर से हम लोग विक्रय मूल्य का फॉर्मूला लिखेंगे, विक्रय मूल्य बराबर सेम लिखेंगे, बस हानि के जगह में हम लोग लाभ प्रतिशत लिखेंगे और यहाँ पर हानि में माइनस करते हैं और लाभ में जोड़ते हैं, तो यहाँ पर जोड़ लगाएंगे। क्रय मूल्य गुना एक सौ प्लस लाभ प्रतिशत, ये फॉर्मूला आपको याद कर लेना है। बटे यहाँ पर देखिए एक सौ, इतना क्लियर है, सेम फॉर्मूला है, बस हानि और यहाँ पर लाभ की जगह चेंज हुआ है, हानि में माइनस है और लाभ में प्लस है, बाकी सब सेम है बराबर। अब देखिए इसको हम लोग फिर से मान रखते हैं, क्रय मूल्य कितना हम लोग का, यहाँ पर हम लोग देखिए क्रय मूल्य एक्स रखे हैं, ठीक ना, और यहाँ पर भी एक्स रखे थे हम लोग, यहाँ पर क्रय मूल्य एक्स लिखते हैं, एक्स गुना एक सौ, ये वाला एक सौ, फिर जोड़ जोड़ लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत चार है बटे नीचे एक सौ। अब देखिए एक सौ में चार जोड़ेंगे तो एक सौ चार हो जाएगा, फिर एक सौ चार को एक्स से गुना करेंगे तो एक सौ चार एक्स बटे नीचे देखिए कितना है, एक सौ है, एक सौ। तो ये हो गया हमारा इतना रुपया, इतना रुपया हो गया विक्रय मूल्य, जब लाभ हम लोग को होता है तब। तो देखिए बेचना था उसको इतना में, ठीक ना, मतलब चौरानबे एक्स बटे एक्स में बेचना था, लेकिन वो बेच दिया एक सौ चार एक्स बटे एक सौ में, और उसको हुआ है लाभ कितना, छह रुपया का। तो हम लोग लिखते हैं अब, अब इतना में हम लोग, ठीक ना, एक सौ चार एक्स बटे एक सौ में चौरानबे एक्स बटे एक सौ घटा देंगे, एक सौ चार एक्स माइनस चौरानबे एक्स, ठीक ना, इसके नीचे भी एक सौ है और इसके नीचे भी एक सौ है, चौरानबे, इतना माइनस करेंगे तो कितना मिलना चाहिए, छह। क्वेश्चन में देखिए लिखा हुआ है छह अधिक प्राप्त होता है, मतलब जो अंतर है दोनों का मूल्य में वो कितना है, छह रुपया का है। अब हम लोग इसको सोल्व करेंगे, एक्स का मान निकाल देंगे और यही हो जाएगा हमारा आंसर। अब देखिए यहाँ पर हर में एक सौ, यहाँ पर भी हर में एक सौ है, दोनों जो है हर इक्वल है, एक सौ एक सौ है। तो हम लोग यहाँ पर एलसीएम निकालने का जरूरत नहीं है हम लोग को, सीधे हम लोग लंबा सा बट्टे लिखते हैं और यहाँ पर एक एक सौ लिख देते हैं, दोनों का एलसीएम एक सौ ही हो जाएगा। और ऊपर सिंपल वाला माइनस कर देते हैं, एक सौ चार एक्स माइनस चौरानबे एक्स बराबर छः। अब देखिए एक सौ को हम लोग उधर ले जाएंगे, ठीक ना, एक सौ को पक्षांतरित कर देंगे, इधर लेफ्ट साइड है उसको राइट साइड ले जाएंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा, सबसे पहले यहाँ पर घटा देते हैं, 104 में हम लोग चौरानवे घटाएंगे तो कितना बचेगा, 8 बचेगा, और यहाँ पर x है इसलिए x, फिर बराबर यहाँ पर देखिए 6 है गुना 100 का हम लोग इधर लाएंगे तो कितना हो जाएगा 100। यहाँ पर थोड़ा सा मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, थोड़ा जगह का कमी है इसीलिए, और आप लोग को भी अब सीखना पड़ेगा थोड़ा सा शॉर्ट करने के लिए, ज्यादा शॉर्ट नहीं करना है। अब हम लोग यहीं पर सोल्व करते हैं। देखिए आठ एक्स बराबर एक सौ को छह से गुना करेंगे तो छह सौ हो जाएगा, फिर एक्स को हम लोग उधर ही रहने देते हैं और आठ को इधर ले आते हैं, तो यहाँ पर आठ और एक्स के बीच में गुना है, इधर आकर भाग हो जाएगा। अब इसको काट देंगे हम लोग, आठ से काट देंगे तो कितना बचेगा, पचहत्तर बच जाएगा। तो इस तरह एक्स बराबर पचहत्तर रुपया, ठीक ना। तो इस तरह क्रय मूल्य, क्रय मूल्य बराबर पचहत्तर रुपया, ये हो गया इसका आंसर। क्योंकि हम लोग x क्या माने थे, क्रय मूल्य माने थे, x बराबर पचहत्तर है तो क्रय मूल्य बराबर पचहत्तर हो जाएगा। इस तरह हो गया क्रय मूल्य बराबर पचहत्तर आंसर। अगला देखिए बिक्री कर से संबंधित प्रश्न उन्नीस नंबर है, उन्नीस बीस इक्कीस जो है बिक्री कर से संबंधित है। बिक्री कर मतलब होता है टैक्स, ठीक ना, जिसको इंग्लिश में वैट बोलते हैं, वी ए टी, वैट या आप वैट पढ़िए, इसको हिंदी में ऐसे वैट लिखा जाता है। ये वैट मतलब होता है बिक्री कर, ठीक ना, बेचने में खरीदने में जो टैक्स लगता है उसी को बोलते हैं बिक्री कर। देखिए उन्नीस नंबर का सवाल है, ज्योत्सना ने एक वस्तु चार प्रतिशत बिक्री कर सहित दो सौ आठ में खरीदा, कर से पहले उस वस्तु का मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए दो सौ आठ रुपया में ज्योत्सना ने वस्तु खरीदा है, ठीक ना, कर के सहित, तो जब कर नहीं लगा था यानी कर से पहले उसका मूल्य क्या था उस वस्तु का। तो चलिए इसको हम लोग सबसे पहले लिखते हैं चार प्रतिशत। देखिए वैट कितना है, चार प्रतिशत, चार प्रतिशत वैट का अर्थ है रुपया एक सौ। देखिए मैंने लिखा है चार प्रतिशत वैट का अर्थ है सौ रुपया वैट रहित मूल्य, ठीक ना। अब लिखते हैं आगे हम लोग, जबकि, जबकि एक सौ चार वैट सहित है, एक सौ चार ये वैट के साथ है, सहित सौ रुपया वैट के रहित है, ठीक ना, और एक सौ चार मतलब चार प्रतिशत बिक्री कर रही, इसलिए हम लोग एक सौ चार कर दिए हैं। ये हो गया एक सौ चार वैट सहित मूल्य है।
ये आपका बुक में एक डेमो दिया हुआ है, आप वहां से भी लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए आगे है रुपया एक सौ चार वैट सहित, रुपया एक सौ चार वैट सहित है, वैट सहित है, जबकि, जबकि प्रारंभिक मूल्य, प्रारंभिक मूल्य बराबर सौ रुपया। यहाँ पर एक सौ चार तो टैक्स लगने के बाद हुआ है ना, लेकिन प्रारंभिक जो मूल्य था एक सौ रुपया था, इसको हम लोग ऐसे लिए हैं। अब हम लोग लिखेंगे आगे रुपया एक वैट सहित मूल्य होगा जबकि प्रारंभिक मूल्य बराबर एक सौ बटे एक सौ चार। अब देखिए आगे हम लोग को लिखना पड़ेगा रुपया दो सौ आठ वैट सहित, वैट सहित मूल्य होगा जब प्रारंभिक, जब प्रारंभिक मूल्य बराबर एक सौ बटे एक सौ चार गुना दो सौ आठ। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे, आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर एक सौ चार और यहाँ पर दो सौ आठ, इसको काट देंगे दो से कट जाएगा यहाँ पर और यहाँ पर दो से कट गया, जिससे एक सौ दुना दो सौ फिर होता है चार दुना आठ, इसलिए दो बच गया है यहाँ पर। अब एक सौ और दो को गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ दुना दो सौ, इस तरह दो सौ रुपया ये हो गया हमारा प्रारंभिक मूल्य, मतलब वैट को हटाकर, ठीक ना, टैक्स से पहले दो सौ रुपया इसका मूल्य था। ये हो गया इसका आंसर। अब बढ़ते हैं अगला बीस नंबर। बीस नंबर का सवाल है, प्राची ने मेडिकल स्टोर से दवा खरीदा तथा इसके लिए छह प्रतिशत वैट सहित दो सौ बारह की धनराशि का भुगतान किया। वैट लगने से पहले इसका मूल्य क्या था? सेम टू सेम उन्नीस नंबर जैसा है। चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे यहाँ पर छह प्रतिशत वैट का अर्थ है, छह प्रतिशत वैट का अर्थ है रुपया एक सौ दस रहित मूल्य है, जबकि एक सौ छह रुपया वैट सहित, जैसे मैं लिख रहा हूं सेम उसी तरह लिखना है आपको भी, सहित है। रुपया एक सौ छह वैट सहित मूल्य है, जबकि प्रारंभिक मूल्य बराबर सौ रुपया। अब देखेंगे रुपया एक, ठीक ना, रुपया एक वैट सहित सहित मूल्य है। अब देखिए रुपया एक वैट सहित मूल्य है, जबकि जबकि प्रारंभिक प्रारंभिक मूल्य हो जाएगा हमारा बराबर एक सौ बट्टे एक सौ छः। अब हम लोग सेम लिखेंगे यहाँ पर, जैसे उन्नीस नंबर लिखे थे रुपया एक सौ बारह वैट सहित वैट सहित मूल्य होगा जब प्रारंभिक मूल्य बराबर एक सौ बटे एक सौ छः गुना एक सौ बारह। अभी दोनों को काट देंगे हम लोग, दो बार में कट जाएगा। यहाँ पर देखिए एक सौ छः दूना एक सौ बारह हो जाता है, इसलिए दो लिखेंगे यहाँ। अब दो दो और एक सौ को गुना कर देंगे तो हो जाएगा यहाँ पर दो सौ रुपया। तो इस तरह दो सौ रुपया इसका हो गया आंसर। अब बढ़ते हैं अगला इक्कीस नंबर पर। इक्कीस नंबर का सवाल है, रानी ने ज्वेलरी दुकान से एक चांदी का सिक्का लिया, इसके लिए 340 भुगतान किया, जिसमें 40 की कर राशि भी शामिल था। कर मतलब वैट, ठीक ना, ज्ञात कीजिए। इसमें कर वैट हम लोग को ज्ञात करना है। हम लोग चलिए सबसे पहले मान लेते हैं, माना वैट बराबर वैट की दर, ठीक ना, वैट की दर बराबर एक्स, मतलब वैट की जो दर है वो एक्स प्रतिशत है। तो वास्तविक मूल्य क्या हो जाएगा, वास्तविक मूल्य बराबर, देखिए यहाँ पर कितना भुगतान किया है, तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस, और जो भी कर है उसका हम लोग माइनस कर देंगे चालीस। देखिए यहाँ पर तीन सौ चालीस जो है यह भुगतान किया गया है और एक्स्ट्रा कर मतलब कर कितना दिया गया था, चालीस था, तो जो दिया गया था मूल्य तीन सौ चालीस में हम लोग चालीस घटा देंगे तो बचेगा वह रहेगा हमारा वास्तविक मूल्य। तो तीन सौ चालीस में चालीस घटाएंगे तो तीन सौ बच जाएगा। ये हो गया हमारा तीन सौ रुपया वास्तविक मूल्य हुआ है। अब देखिए तीन सौ रुपया में ही कर लगा है एक्स प्रतिशत, ठीक ना, तो तीन सौ का एक्स प्रतिशत बराबर चालीस हो जाएगा। इसको लिखते हैं तीन सौ का एक्स प्रतिशत बराबर चालीस रुपया। इसको मैं और बार समझा देता हूँ। देखिए तीन सौ तो वास्तविक मूल्य है, इसमें कर कितना लगा है यहाँ पर देखिए एक्स प्रतिशत, ठीक है, हम लोग माने हैं इसको एक्स प्रतिशत हो जाएगा। तो टोटल कर कितना लगा है चालीस, तो इस, इसका हो जाएगा बराबर चालीस। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ पर एक्स का मान निकालेंगे। तीन सौ का मतलब होता है गुना, एक्स मतलब होता है एक्स लिख देंगे। फिर देखिए यहाँ पर प्रतिशत है, प्रतिशत मतलब होता है बट्टे सौ, उसके बाद बराबर चालीस। अब इसको सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर दो जीरो है, यहाँ पर दो जीरो कट जाएगा, यहाँ पर तीन और एक्स गुना करेंगे तो थ्री एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स बराबर इधर चालीस है। अब इसको फिर से हम लोग सॉल्व करेंगे, एक्स बराबर चालीस। अब देखिए तीन को इधर लाएंगे, एक्स और तीन के बीच में गुना इधर आकर भाग हो जाएगा, इसको काट देंगे हम लोग तो बचेगा तेरह दशमलव तीन तीन। तो इस तरह एक्स बराबर, ठीक ना, हो गया कितना तेरह दशमलव तीन तीन प्रतिशत। तो इस तरह एक्स क्या है, हम लोग माने थे ना वैट की दर, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग अतः वैट की दर बराबर एक्स बराबर तेरह दशमलव तीन तीन प्रतिशत, ये हो गई इसका आंसर। तो इस तरह आज हम लोग नौ दशमलव दो का अट्ठारह नंबर से लेकर इक्कीस नंबर तक कंप्लीट किए। अगर आपको कहीं पर दिक्कत भी होगी तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन चली जाए। Thank you for watching my video.